जी विकास, सौरभ भारद्वाज खुद इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। सौरभ, अभी जफर इस्लाम बीजेपी से बोल रहे थे कि खाली बर्तन जो है ना आवाज़ बहुत करते हैं। आपका उत्तराखंड में क्या हुआ, यूपी में क्या हुआ, ये तमाम लोगों ने देखा है। तो यहाँ पर भी खाली खोखले वादे हैं, क्या इन वादों के हिसाब से जीत पाएंगे?
नहीं, देखिए, हमारे बर्तन तो खाली ही हैं। भारतीय जनता पार्टी ने अपने बर्तन पाँच सात सालों में खूब भरे हैं, ये बात सबको मालूम है। ख़ास तौर पे जब से इलेक्टोरल बॉन्ड आए हैं तो भारतीय जनता पार्टी के बर्तन काफ़ी ऊपर तक भर गए हैं। मगर हमें अपने बर्तनों में पैसा नहीं चाहिए, हमें जनता का प्यार चाहिए। और जनता जो है 27 सालों के भारतीय जनता पार्टी के शासन से उबी हुई है। उबना एक बड़ा आ, बिल्कुल एग्जैक्ट शब्द है। वो परेशान है कि यार बहुत हो गया इनका, बस अब इनको हटाना है। जनता पहले भी चाह रही थी, मगर जो विकल्प था वो कांग्रेस था, और कांग्रेस हमेशा से एक फ्रेंडली मैच भारतीय जनता पार्टी के साथ खेलती है। भारतीय जनता पार्टी को जिताने के लिए कांग्रेस चुनाव लड़ती थी। इस बार जो है भारतीय जनता पार्टी का पहली बार एक कांटे का मुकाबला हुआ है।
लेकिन बीजेपी तो कह रही है कि मैच आपके और कांग्रेस के बीच में फिक्स है, आप बीजेपी का खेल खराब करने की कोशिश करें आपस में मिलकर।
अब देखिए कितने सारे सर्वेज ग्राउंड पे हो रहे हैं, कई सारे सर्वे तो वीडियो पे हो रहे हैं कि बिल्कुल लाइव वीडियो चल रहा है, किसको दोगे, किसको दोगे, किसको दोगे, किसको दोगे। कोई एक आदमी कांग्रेस का नाम नहीं ले रहा। और कांग्रेस का नाम कौन ले रहा है आप ये सोचिए। भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता डिबेट में कांग्रेस का नाम लेते हैं, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कांग्रेस का नाम लेते हैं, भारतीय जनता पार्टी के अमित मालवीय रोज कांग्रेस का जो है गुणगान कर रहे होते हैं, और स्वयं प्रधानमंत्री बार बार कह रहे हैं देखिए कांग्रेस को आप कम मत आंकिए, वो अंडरग्राउंड कहीं पे जो है वो कर रहे हैं। क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये चाहते हैं कि कांग्रेस मैदान में आए। कांग्रेस इनकी फेवरेबल जो है अपोजिशन है, उसके साथ मजा आता है इनको, मगर कांग्रेस कहीं है ही नहीं। लोगों को आप पूछ लीजिए, ये मुकाबला सीधा सीधा भारतीय जनता पार्टी और aam aadmi party का है। मैं हैरान हूं कि जिस कांग्रेस को मिटाने की कस्में प्रधानमंत्री जी लाल किले से खाते रहे हैं, आज वो उसी कांग्रेस को बार बार क्यों उबारने की कोशिश कर रही है उनकी पार्टी। तो बड़ी अजीब बात है। इसका मतलब कहीं ना कहीं इन लोगों का अंदर से कुछ ना कुछ जो है वो मामला है, ये चाहते हैं कांग्रेस ऊपर आए।
लेकिन सौरभ, एक सवाल ये भी उठ रहा है कि आपने गुजरात में जी जी एक सवाल विकास पूछना चाहते हैं, वो पूछना चाहते हैं कि हिमाचल में इतनी एक्टिव नज़र नहीं आती है पार्टी, सिर्फ गुजरात में क्यों नज़र आती है? और इसी से जुड़ा मेरा भी सवाल है, क्या 2024 को आपने एक तब नज़र में रखा हुआ है कि अगर यहाँ से कुछ सेंधमारी होती है तो 2024 में बहुत बड़ा फायदा मिलेगा पार्टी को?
देखिए, 2024 से इस इस चुनाव का कोई लेना देना नहीं है। ये चुनाव गुजरात का लोकल चुनाव है। जैसे पंजाब का चुनाव था वैसे गुजरात का चुनाव है, और गुजरात के लोग अपनी मूलभूत सुविधाओं के लिए aam aadmi party को वोट दे रहे हैं। उनको एक अच्छे वर्ल्ड क्लास स्कूल चाहिए जो उन्होंने दिल्ली में देखे, उनको ऐसा मोहल्ला क्लिनिक चाहिए जहाँ पे मुफ्त मुफ्त जो है डॉक्टर बैठे, मुफ्त इलाज हो जाए, मुफ्त दवा मिल जाए, मुफ्त टेस्ट हो जाए, इस तरीके और मुफ्त बिजली।
और हिमाचल का हिमाचल
देखिए, हिमाचल के अंदर मैं अगर आकलन करूं अपनी तरफ से तो पार्टी जो ज़्यादा उम्मीद लगा रही है और ज़्यादा मेहनत कर रही है वो गुजरात के अंदर है। गुजरात के अंदर हम लोग सीधे मुकाबले में हैं। गुजरात के अंदर आज हम लोग 90 से पचानवे सीटों पे खड़े हैं और इस तरीके से अगर ग्राफ चला हम 140 सीटें भी पार कर जाएंगे गुजरात के अंदर।
तो इसीलिए हिमाचल में हाथ हल्का कर लिया पार्टी ने।
हिमाचल, देखिए, पार्टी के पास इस वक्त तीन चुनाव हैं। दिल्ली के अंदर एमसीडी का चुनाव है, गुजरात का चुनाव है, हिमाचल का चुनाव है और पार्टी की फर्स्ट प्रायोरिटी जिसमें पार्टी सब कुछ लगा रही है वो है गुजरात का चुनाव।
तो विकास, आपने सुना कि सौरभ सीधे तौर पर यह कह रहे हैं कि नब्बे पिचानवे से ज्यादा सीटें इस वक्त उनकी पार्टी का आकलन है कि गुजरात में aam aadmi party हासिल कर रही है और यही वजह है कि सबसे ज्यादा फोकस गुजरात पर ही है, क्योंकि वहां पर सीधा बीजेपी को टक्कर दे रही है aam aadmi party.
ABP न्यूज़ आपको रखे आगे।